हेलो साथियों, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आप सभी का अपने परिवार pvrstudy में। आज आपकी दूसरी क्लास है। आपको पता है कि ये आपके टेट के लिए विशेष रूप से क्लास हो रही, TET C TET super TET M P TET J TET B TET H TET, कोई भी टेट हो। और जो बच्चे एसएससी बैंक रेलवे में अगर वो एग्जाम के लिए रेडी हैं तो ये बात समझ लें कि जो number system है वो सब में आता है, तो फिर उनको भी भड़कना नहीं इसको देख के कि टेट वाला है, सबके लिए महत्वपूर्ण है। ईमानदारी से देखना, ये विभाज्यता नियम डिविजिबिलिटी रूल सब में है, सबको आना चाहिए। चलिए देखते हैं। आ, पहले पार्ट में हम आपको याद दिला दें, फर्स्ट पार्ट देखो डिस्क्रिप्शन में हो सकता है आपको लिंक मिल जाए, नहीं मिलेगी तो कमेंट कर देना, आपको दे दिया जाएगा। और इस क्लास को एंड तक देखना। पहले पार्ट में हमने डिस्कस किया था बेसिक कॉन्सेप्ट, जैसे कि number system में रियल नंबर, रियल नंबर के हमने पार्ट आपको दिखाए थे, जिसमें आप दो पार्ट देखे थे, है ना। एक क्या क्या था उसमें जो आप लोगों ने पढ़ा था, नेचुरल नंबर, होल नंबर और इंटीजर वगैरह, काफ़ी कुछ पढ़ा था। ये बेसिक कॉन्सेप्ट ना, इवन ऑड नंबर, सम विषम संख्या, प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, ये सब पढ़ा था। इसका सबका पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो गया था। तो आज हम पढ़ेंगे विभाज्यता नियम, स्टेप बाय स्टेप पढ़ते जाएंगे। pvrstudy के चैनल नंबर दो पर आपको पूरा कोर्स मिलेगा, pvrstudy 2.0 पर। अगर आप इसे pvrstudy Allahabad पे देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में देखें, आपको लिंक दी होगी, या टाइटल या टैग में कहीं ना कहीं नीले कलर में आपको pvrstudy 2.0 दिख रहा होगा। उसका पूरा नाम है pvrstudy 2.0 प्रतियोगी परीक्षा। दो का विभाज्यता नियम क्या होता है, देखिए मैंने लिख दिया टाइम की कमी के कारण। ऐसी संख्या जिसका इकाई अंक जीरो, दो, चार, छः, आठ आदि हो, वो संख्या दो से पूरी तरह से विभाजित होगी, यानी कंप्लीटली डिविजिबल होगी। जैसे एग्जाम्पल नीचे लिखे गए हैं, इनको अगर आप दो से भाग करोगे तो ये पूरी तरह से कट जाएंगी, लास्ट में रिमाइंडर शून्य आएगा, शेषफल जीरो आएगा। लेकिन यहाँ पर एक पंथ दो काज है, इसको तो आप पढ़ लिए, आपको विभाज्यता नियम पता चल गया दो का। लेकिन इन्हीं प्रकार की संख्याओं को ही सम संख्याएं भी कहते हैं, यानी दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि जो सम संख्याएं होती हैं वो दो से पूरी तरह से विभाज्य होती हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही है। कोई भी ऐसी सम संख्या नहीं है जो दो से पूर्णतः विभाज्य न हो। बात क्लियर हो रही ना बच्चा लोग? चलो, तो ये हो गया दो का विभाज्यता नियम। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं, अभी आगे जब हम लोग एक्सरसाइज करेंगे तो ये आपको याद होना चाहिए, वहाँ पे इसका यूज होगा, इसलिए आप क्या करोगे, बिना लापरवाही के इसको आप रेडी रखोगे। उसके बाद अगला हम आपके सामने पेश करते हैं, यानी कि थर्ड का डिविजिबिलिटी रूल। अगला देखिए तीन का विभाज्यता नियम। देखिए ये मैं आपको लाइव भी दिखा सकता हूँ, लेकिन लाइव में क्या होता है ना, टाइम बहुत बेस्ट होता है। मैंने ये अनुभव किया है, क्योंकि बातचीत होती है, जैसे पंकज जुड़े हैं, मोहन जुड़े हैं, नेहा जुड़ी हैं, श्रद्धा, ऐसे ऐसे क्या होता है भैया, बातचीत बहुत लंबी हो जाती है, फिर टाइम वेस्ट हो जाता है। और जो क्लास आप वीडियो में अगर तीस मिनट में जितना पढ़ लोगे, उतना अगर लाइव में पढ़ाएंगे तो दो घंटे में पढ़ोगे, ये बात याद रखना। यानी टाइम की जो है दो गुना तीन गुना सेविंग होती है वीडियोज में।
ये सब चीज़ें हम लिखेंगे, आपको अगर दिखाएंगे लाइव तो आपके सामने वक्त आपका जाएगा। इससे अच्छा हम अपना टाइम तीन घंटा देते हैं भले आपके एक घंटा के वीडियो के लिए, लेकिन आप लोगों का हज़ारों लाखों बच्चों का तो टाइम सेव होता है ना। मतलब हम तो तीन घंटे लगाएंगे एक घंटे के वीडियो के लिए, लगता भी है क्योंकि मुझे लिखना पड़ेगा, फिर मैं वीडियो रोक करके रोकवा के इसको करता हूँ, ये सब समय जाता है ना। चलिए, थ्री का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है? यदि दी गई संख्या के अंकों का योग यानी कि सम थ्री से पूर्णतः यानी कंप्लीटली डिविजिबल है तो दी गई संख्या भी तीन से विभाजित होगी। जैसे उदाहरण के तौर पे आप ले सकते हो एट फोर थ्री, आठ सौ तिरालीस। अब आठ सौ तिरालीस ये जो नंबर है ये तीन से विभाजित है कि नहीं, इसके लिए आप इनके अंकों का योग कर लो। आठ चार बारह तीन पंद्रह, पंद्रह जो है वो क्या है, तीन से कंप्लीटली डिविजिबल है, तीन से पूर्णतः विभाज्य है, यानी ये संख्या आठ सौ तिरालीस भी तीन से विभाज्य होगी। दूसरा एग्जाम्पल ले लो, मैंने यहाँ पे लिखा है एक लाख सत्तावन हज़ार तीन सौ तेईस। इसके सभी अंकों को अगर आप जोड़ोगे तो इक्कीस आएगा। इक्कीस भी क्या है, तीन से पूरी तरह से विभाज्य है, अतः हम कह सकते हैं कि ये जो भी है एक लाख सत्तावन हज़ार तीन सौ तेईस, ये भी तीन से पूरी तरह से विभाजित है। अभी इसमें बहुत सारे सवाल भी बनते हैं, मैं आपको कुछ एक आध दो डेमो दिखा देता हूँ, बाकी तो हम एक्सरसाइज में देखेंगे। देखिए मैंने एक क्वेश्चन आपके सामने दिया, अब इसे आप ध्यान दो। तीन के विभाज्यता नियम पर आधारित ऐसे ही सवाल आएंगे, ढेरों आएंगे, अलग-अलग तरह से आएंगे। यदि संख्या one five seven three A three तीन से पूर्णतः विभाज्य है, कंप्लीटली डिवाइड है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। ये तो एक तरह से हो गया। ऐसे ये भी पूछा जा सकता है कि यदि दी गई ये संख्या तीन से पूरी तरह से विभाजित है तो ये का ए का छोटा से छोटा मान क्या होगा या बड़ा से बड़ा मान क्या होगा, ऐसे भी आपसे पूछा जा सकता है। तो इसमें ऑप्शन होंगे, वैसे फिलहाल क्या होंगे, ऑप्शन होंगे, तो आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लोगे। अगर आप ध्यान से देखो तो ये नंबर वही है जो मैंने नीचे लिखा था, इसमें से मैंने क्या किया है, एक नंबर जो है दो, इसको मैंने मिस कर दिया, इसको मैंने गायब कर दिया ना, यही किया है ना, बस बाकी सवाल मैंने इसी पे बनाया है। तो यानी जो उस पे उत्तर होगा ए का मान, वो ए का मान दो आएगा। लेकिन अब सवाल ये है कि आप इसे निकालोगे कैसे? ऑप्शन में आपको दिए होंगे, ए का मान चार होगा, तीन होगा, दो होगा, एक होगा, ऐसे आ जाएगा। ए, हर एग्जाम में लगभग ऐसे आ जाता है। थोड़ा इसका लेवल हाई कर देंगे इधर उधर करके, लेकिन रहेगा ही। देखो अब क्या है, हमको पहले ऐसे जोड़ना सबको। अब इसमें सोचो अगर मैंने दो निकाल दिया तो क्या आएगा भाई, अगर मैंने दो इसमें निकाल दिया, इसकी जगह पे ए लिख दिया, मैं उसी को हल कर रहा हूँ, तो हमारा जो फाइनल में आंसर आएगा वो दो इससे कम हो जाएगा, यानी इक्कीस आप जानते हो उन्नीस आएगा ना, उन्नीस प्लस ए आएगा।
अब आपको ये डिसाइड करना है कि 19 में हम कौन सी ऐसी संख्या जोड़ दें कि जो सम प्राप्त होगा वो तीन से कम्प्लीटली डिवाइड हो जाए। तो हमें पता है कि 19 में हमें जोड़ना है, तो भैया अगर एक जोड़ोगे तो 20 होगा, 20 तो पूरी तरह विभाज्य होगा नहीं। अगर हम दो जोड़ दें तो क्या होगा, तब क्या हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा, और इक्कीस पूरी तरह से विभाज्य है। यानी ए का एक मान तो दो हो सकता है, लेकिन क्या सिर्फ दो होगा? नहीं। 21 के बाद 24 भी दो से विभाज्य है ना, 24 भी दो से विभाज्य है। अगर हम 19 में 5 जोड़ दें तब भी क्या होगा, ये संख्या जो है दो से, ओ सॉरी तीन से डिविजिबल बन जाएगी। यानी हम दो भी जोड़ सकते हैं, पाँच भी जोड़ सकते हैं। और 24 के आगे क्या होगा, 27 भी विभाज्य होगा। यानी अगर इसमें हम 8 जोड़ दें तब भी क्या होगा, जो संख्या होगी वो तीन से विभाज्य बन जाएगी। अगर आपके ऑप्शन में जो चार ऑप्शन होंगे उसमें से दो दिया है तो दो सही हो जाएगा, पाँच है तो आठ है तो। ये मत सोचना कि दो पाँच आठ सब हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा ऑप्शन में, नहीं तो सवाल गलत माना जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरह के सवाल आएंगे एक्सरसाइज में, हम उनको देखेंगे। अब चलिए इसमें हम आगे बढ़ते हैं, ध्यानपूर्वक देखिए, ईमानदारी से आगे चलते हैं। अगला देखिए चार का विभाज्यता नियम, डिविजिबिलिटी रूल बाई फोर। इसमें क्या होता है, इसमें कुछ अलग है। यदि किसी दी गई संख्या के इकाई और दहाई यानी वंस एंड टेंस प्लेस पे जो नंबर है उससे बनने वाली जो संख्या है वो अगर फोर से कम्प्लीटली डिवाइड होती है तो पूरी की पूरी संख्या फोर से डिवाइड होगी, अन्यथा नहीं होगी। देखो इसमें बहुत ही सिंपल सा तरीका है। दी गई संख्या का आपका लास्ट का दो अंक देखना है। इसमें का अगर हम लास्ट का दो अंक देखें तो ये 88 है। अब आपको ये तो पता होगा कि अट्ठासी जो है चार से पूरी तरह कटेगी कि नहीं कटेगी, कटेगी ना। अगर इसमें देख लें तो लास्ट में छत्तीस है। अब भैया छत्तीस भी चार से पूरा तरह कटेगी, चार नवैया छत्तीस होता है, अट्ठासी भी काटोगे तो बाईस चौका अट्ठासी होता है, कट रहा है ना। यानी हम कह सकते हैं कि ये पूरी संख्या जितनी बड़ी सी है ये चार से कम्प्लीटली डिवाइड है। इस तरह से आपके एग्जाम में सवाल भी इस पे आधारित बनेंगे। अभी कुछ हाई कुछ लो कुछ क्वेश्चन हम एक्सरसाइज में करवाएंगे, आप उनको ध्यानपूर्वक देखना ईमानदारी से, ठीक है। हाँ, जैसे अगर इसमें एक सवाल बना दिया जाए और आपको यहाँ पर दे दिया जाए मान लो सी, और पूछा जाए कि अगर ये दी गई संख्या चार से पूरी तरह से विभाज्य है तो सी का मान क्या होगा। कुछ लोगों के मन में आया होगा आठ होगा। हाँ, पहला आंसर है आठ होगा, लेकिन और भी कुछ हो सकता है। क्या क्या हो सकता है, देखो कुल मिलाकर के इस पे जो हम मान रखें उससे बनने वाली संख्या चार से विभाजित होनी चाहिए, जरूरी नहीं कि उस पर आठ ही होगा। पहला ऑप्शन तो आठ हो सकता है। दूसरा ऑप्शन इस पे देखो बच्चा, दो अगर कर दो तो नहीं, अट्ठाईस दो से नहीं कटेगी, यानी आप इस पे चार कर सकते हो। हाँ चार भी कर सकते हो, अड़तालीस कट जाएगी।
आप इस पे छः कर सकते हो, क्यों? छः से कटेगा कि नहीं चार से? भैया अगर छः कर दोगे तो अड़सठ बन जाएगा, सिक्सटी एट, और चार एक कम चार नहीं कटेगा ना, अड़सठ नहीं कटेगा ना, उन्नीस चौका कितना होता है छिहत्तर, मतलब नहीं कटेगा। यानी हम इस पे चार कर सकते हैं, आठ कर सकते हैं, और इस पे हम शून्य भी कर सकते हैं। हाँ क्यों? क्योंकि जीरो आठ यानी कि जो आठ है ये संख्या भी तो चार से कटेगी। यानी ऑप्शन इसके आपके हो सकते हैं तीन सही, जीरो चार और आठ, सी की जगह पे तीन अंक हो सकते हैं। आप इन बात को ध्यान से समझिए। इसके अलावा और भी कुछ हो सकता है अगर उससे बनने वाली संख्या जो बन रही वो चार से डिवाइड हो जाती है तब। देखिए वीडियो में बहुत फ़ायदा है, छोटी ही क्लास होगी लेकिन बहुत सारे आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। लेकिन अगर लाइव आपका हो तो हम लाइव भी आपको देंगे, कमेंट करके बताना। और एक बात और समझ लो, अगर आपको कोई डाउट लगता है तो आप कमेंट करोगे तो कमेंट का आपको बिल्कुल संतुष्टि भरा जवाब मिलेगा। अगर आपका कोई बड़ा इशू है, कोई बड़ी समस्या डाउट है तो आपको वीडियो दे दिया जाएगा, उसमें वीडियो की लिंक मिल जाएगी, आप देख लीजिएगा। बिल्कुल आप टेंशन मत लीजिए। सभी साथियों को खूब शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा व्यू जाने चाहिए जिससे कि आपको यूट्यूब पे पूरी क्लासें मिल सकें। और अगर हाँ आप अच्छी तरह से जल्दी से जल्दी पूरा लेना चाहते हैं तो भैया pvrstudy app में जा करके सी टेट और टेट का कोर्स ले लीजिए, वहाँ पे आपको इसको हम जल्दी से जल्दी उपलब्ध करा देंगे। इनमें सबसे आसान है <clears throat> पाँच का विभाज्यता नियम, डिविजिबिलिटी रूल बाई फाइव। इसमें क्या करना है, हमें ये देखना है कि जो लास्ट का डिजिट है इस नंबर में वो जीरो हो या फाइव हो, क्योंकि हम जानते हैं किसी भी संख्या में लास्ट में जीरो तभी आता है जब उसको पाँच से गुणा किया जाए। अगर पाँच से गुणा नहीं करोगे तो कभी भी शून्य वाला नंबर बना ही नहीं सकते हो। कि बनेगा बता दो अगर बन रहा है तो। तो आपको पाँच का विभाज्यता नियम में देखना है कि जो नंबर दी गई है, संख्या दी गई है, उसका लास्ट का डिजिट जो है शून्य हो या पाँच हो। अगर आपको इसमें एक सवाल पूछा जाए, एग्जाम्पल तो दोनों देख लो, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, लास्ट में पाँच हो या शून्य हो, दोनों में से एक होना चाहिए। अगर दोनों हो जाए तब तब तो और अच्छी बात है, सोने में सुहागा हो जाएगा, दोनों हो जाएगा तब भी कटेगा, एक रहेगा तब भी कटेगा। अगर यहाँ पे पाँच भी हो जाए तब भी ये कटेगा पाँच से, और यहाँ अगर शून्य हो जाए तब भी ये पाँच से कटेगा। लेकिन अगर अकेले एक रहेगा जैसे पहले था तब भी कटेगा। इसमें एक सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि अगर ये दी गई संख्या ऐसे ही आपको बना के दे दिया जाए पाँच नौ सात, और यहाँ पे मान लो जेड दे दिया जाए, कह दिया जाए कि ये संख्या पाँच से पूरी तरह से विभाज्य है, पाँच से पूरी तरह से विभाज्य है, तो जेड का मान बताइए। अभी तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट चल रहा है, अभी आगे जब क्वेश्चन करोगे तो थोड़े लंबे लंबे क्वेश्चन मिलेंगे अच्छी तरह से, इसलिए यहाँ से समझो पहले।
तो जेड का मान क्या होगा, या तो जीरो होगा या पाँच होगा। ऑप्शन में दो होगा, दोनों में से आप वही लगा दोगे, ऐसा नहीं कि दोनों होगा। हाँ अगर दोनों होगा तो आपको नीचे एक ऑप्शन ये भी मिलेगा कि जीरो और पाँच दोनों, या फिर अगर ये ए पे है ये बी पे है तो एक ऑप्शन सी में मिलेगा कि बी एंड सी दोनों, ठीक है। तो ये था आपका पाँच का विभाज्यता नियम। सात वाला थोड़ा सा लंबा चौड़ा है, बाकी छः वाला भी आसान है। चलिए अगला देखते हैं। अगर आप इस वीडियो को कहीं डेमो के रूप में देख पा रहे हैं, जैसे कि फेसबुक पे या यूट्यूब पे, तो आप पेज को लाइक करें फेसबुक पे हैं तो, अगर यूट्यूब पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करें। वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें, वहाँ पे आपको और ज़्यादा एक्स्ट्रा जानकारी मिल जाएंगी। अगर आप ऐप में कोर्स लिए हैं तो ईमानदारी से हर दिन एक दो घंटे पढ़िए, जिससे कि जल्दी से जल्दी आप ख़त्म कर सकें और बाद में ब्लेम ना कर सकें कि भैया आपका जो मैंने कोर्स लिया था लेकिन अच्छा नहीं हुआ। इसलिए आप पढ़िए ईमानदारी से, कोर्स लेने से कोई फ़ायदा नहीं होगा अगर आप पढ़ोगे नहीं तो। अगला देखिए छः का विभाज्यता नियम, ये भी बहुत ही सिंपल सा है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत ही आसान है। कह रहा कि छः का विभाज्यता नियम वही है जो तीन का विभाज्यता नियम है। आपकी बुक में या एक दो जगह तो ऐसे लिखा है कि वो संख्याएं जो तीन से विभाज्य होंगी वो छः से भी पूर्णतः विभाज्य होंगी, और इसमें एक कंडीशन है कि वो सम संख्या, भैया विषम संख्या की बात नहीं हो रही, कुछ विषम संख्याएं भी तीन से कट जाएंगी लेकिन वह छः से नहीं कटेंगी। हाँ ये सही है, ये जो मैंने लिखा है इसमें थोड़ा सा चेंजिंग होना चाहिए, वह सम संख्याएं लिख लो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। वह सम संख्याएं जो तीन से पूर्णतः विभाज्य हैं वो छः से भी विभाजित होंगी। यहाँ पे ऐसा चेंजिंग कर लो, वह सम संख्याएं, वह सम संख्याएं जो तीन से, यहाँ पे लिख लो, जो तीन से विभाजित होंगी वो छः से भी पूर्णतः विभाजित होंगी। अब देखिए यहाँ पे बात ये सम संख्या की क्यों आ गई पता है? आ, क्योंकि जो कुछ संख्याएं विषम हैं वो तीन से तो कट रही लेकिन छः से नहीं कटेंगी। तो यहाँ पे आप लिखोगे वह सम संख्याएं जो तीन से पूर्णतः विभाज्य हैं वो छः से भी पूर्णतः विभाजित होंगी। कहने का मतलब अब आप अच्छे से समझ लो बच्चा लोग, जैसे तीन से विभाजित तो मान लो संख्या तीन भी है, नौ भी है, सत्ताईस भी है, लेकिन ये सभी विषम संख्याएं हैं और ये सभी तीन से तो कट रही लेकिन छः से नहीं कटेंगी। इसके अलावा जो भी सभी सम संख्याएं हैं वो सभी क्या करेंगी, छः से भी पूर्णतः विभाजित होंगी। जैसे देखो ये संख्या है ना इतनी बड़ी, ये सम है पहला नंबर तो क्योंकि इसमें लास्ट में एट है, इनको अगर जोड़ोगे तो जो भी आएगा वो तीन से कटेगा पूरी तरह से, यानी कि आप कह सकते हो कि ये संख्या छः से भी पूरी तरह से विभाजित होगी, कंप्लीटली डिवाइड होगी। तो याद रखना है वो सभी सम संख्याएं जो तीन से पूरी तरह से विभाजित हो रही हैं तो वो छः से भी कटेंगी। अब भैया तीन से क्यों होंगी? अगर उनके अंकों का योगफल तीन से विभाजित होगा तो संख्या भी तीन से विभाजित होगी। योगफल जोड़ लो, नौ पाँच चौदह, चौदह तीन सत्रह, सत्रह पाँच भाई सत्रह तीन बीस दो बाईस, बाईस आठ तीस, यानी कि जो इसका सम है वो थ्री जीरो थर्टी आ रहा है। ये तीस से कटेगा भैया, छः से भी तो कटेगा ना ये। तो ये हो गया आपका छः का विभाज्यता नियम। इसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं, ध्यानपूर्वक देखना क्लास को। अगला देखिए आठ का विभाज्यता नियम। देखिए कुछ लोगों के मन में होगा कि भैया सात वाला काहे छोड़ दिए, तो देखो यहाँ पे जो आपका SUPER TET सी टेट का सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग जो हमारे पास है उसमें सात का विभाज्यता नियम नहीं है, तो इस वजह से हम नहीं बता रहे हैं, ठीक है। आप कमेंट करना, अगर आपको ज़रूरत है तो आपको दे दिया जाएगा। इसका पहले वाले क्लास में पढ़ाया गया, जो आपका एसएससी में पढ़ाया गया था उसमें था। तो इसमें क्या है, थोड़ी सी चेंजिंग है। अगर दी गई संख्या के लास्ट के तीन अंक मिलाने पर जो संख्या बनती है, जैसे फोर एट एट बन रही, इसमें लास्ट के तीन अंक मिलाने पर संख्या तीन तीन छः बन रही। अगर ये संख्या आठ से पूरी तरह से विभाजित है तो दी गई पूरी संख्या आठ से कंप्लीटली डिवाइड होगी। यह है आठ का विभाज्यता नियम, जिसे आप परिभाषा लिखोगे अगर तो इस तरह से लिखोगे कि वो संख्या जिसके इकाई, दहाई और सैकड़ा, ऐसे बोलेंगे ना, इकाई, दहाई और सैकड़ा से, या फिर इसको ऐसे लिख लो, कोई भी संख्या आठ से पूरी तरह विभाजित होगी यदि संख्या के दाहिनी तरफ से बाईं तरफ चलने पर, संख्या के दाहिनी तरफ से बाईं तरफ चलने पर इकाई, दहाई और सैकड़ा अंकों से बनने वाली संख्या आठ से पूर्णतः विभाजित है तो पूरी संख्या आठ से विभाजित होगी। बस हो गया सिंपल सा। इसमें से आपसे कुछ सवाल पूछे जा सकते हैं, बनाए जा सकते हैं। जैसे मान लो ये ऐसे दे दिया आपको, यहाँ पर आपसे पूछ लिया कि चलो भैया बताओ बी की जगह पे क्या होगा, अगर ये आठ से पूरी तरह विभाजित है तो बी का मान क्या होगा। तो यहाँ पे बी का मान तीन हो सकता है, पहला ऑप्शन है। आ, दूसरा ऑप्शन देखो, यहाँ पे अगर दो रख के हम देख लें तो हमारी जो नंबर बन जाएगी भैया दो सौ छत्तीस बन जाएगी। देखो ये आठ से कटेगी क्या, आठ त्रिक चौबीस ज़्यादा हो रहा, आठ दूना सोलह और बन जाएगा चार तीन सात छिहत्तर बन जाएगा। छिहत्तर को अगर आठ से भाग करोगे कभी नहीं कटेगा, यानी दो नहीं हो सकता है। चार अगर आप रख लोगे तो भैया ये चार सौ छत्तीस हो जाएगा, और चार रख के देख लो आठ से अगर इसे काटोगे आठ पंचे चाल चालीस ना छत्तीस नहीं कटेगा, यानी इस पर तीन हो सकता है, इसके अलावा दो और चार तो नहीं हो सकते। बाकी आगे चेक करोगे तो हो सकता है और भी नंबर, ठीक है। हाँ, एक्सरसाइज में हम और ढेर सारे सवाल करेंगे, इसलिए क्लास को एंड तक देखना, बिल्कुल बीच में कभी भी स्किप नहीं करना एक भी सेकंड। और दोस्तों में शेयर करिए। अगर आप इस क्लास को कहीं डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो वीडियो को कतई डाउनलोड ना करें, ऑनलाइन देखें। अगर कोई प्रकार की हेल्प चाहिए तो अभी हम लास्ट में नंबर भी आपको देंगे और आप उस पर संपर्क करिए।
अगला है नौ का विभाज्यता नियम, ये भी बहुत ही आसान है, सिंपल सा है। आ, जैसे कि आपने तीन वाला विभाज्यता नियम देखा था, आपको याद होगा, तो इसीलिए कहते हैं ना चेन बाई चेन जुड़ता है। अगर आपको तीन का याद है तो छः का याद हो जाएगा, छः का भी याद हो जाएगा, फिर आपको नौ का भी याद हो जाएगा। इसमें भी वही रूल है, अगर दी गई संख्या के अंकों का योगफल जो है सम, वो अगर नौ से पूरी तरह से विभाज्य है तो पूरी संख्या क्या होगी, नौ से विभाजित होगी, अन्यथा नहीं भी हो सकती है। जोड़ लो इसको, आठ चार बारह पाँच सत्रह, सत्रह में नौ जोड़ोगे सतहत्तर तीन बीस छः छब्बीस दो अट्ठाईस, अट्ठाईस आठ जोड़ोगे भैया तो ये हो जाएगा अट्ठाईस आठ छत्तीस ना, यानी नौ से कट जाएगा छत्तीस। तो हम कह सकते हैं कि ये पूरी संख्या जो कि यहाँ पे लिखी है आठ लाख पैंतालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस, ये भी क्या है, नौ से कम्प्लीटली डिवाइड है। इसको जोड़ लो, नौ तीन बारह पाँच सत्रह, नौ तीन बारह पाँच सत्रह, सत्रह में सात जोड़ोगे तो चौबीस हो जाएगा, पाँच उनतीस, तीन बत्तीस, चार छत्तीस, ये भी संयोग बस छत्तीस हो रही है। यानी हम कह सकते हैं ये भी संख्या क्या है, नौ से पूरी तरह से विभाजित है। क्यों? क्योंकि छत्तीस नौ से विभाज्य होगा। तो बस सिंपल सा है ये। इसमें से कोई अंक अगर हम गायब करके एक सवाल बना दें आपके लिए, देखो यहाँ पे अगर मैंने यहाँ पर लिख दिया यम और कह दिया जाए कि ये संख्या नौ से कम्प्लीटली डिवाइड है तो यम का मान ज्ञात कीजिए या फिर यम का मान होगा। ऑप्शन ढेर सारे दे दिए जाएं, अगर उसमें पांच ऑप्शन है इसका मतलब क्या है, पांच सही है। हाँ, इसके अलावा और भी कुछ सही हो सकता है भाई। छत्तीस के आगे अगर बढ़ोगे तो नौ से क्या कटेगा, पैंतालीस आता है ना। पैंतालीस कब आएगा, जब इस संख्या में नौ और जोड़ दिया जाए, नौ और जोड़ दिया जाए यानी चौदह जोड़ा जाए, तो भैया ये मान लो एक प्रकार से इस पे पाँच से बड़ी संख्या तो या तो चौदह हो सकती है, लेकिन सिंपल सी बात है हमें सिर्फ एक अंक लिखना है एम की जगह पे, तो इस पे या तो चौदह होगा या फिर आप बैक में जाओ, फिर नौ चौक छत्तीस ना, नौ त्रिक सत्ताईस, आप इस पे सत्ताईस बना सकते हो। उसके लिए क्या होगा, उसके लिए अगर इसको हम पाँच को निकाल ही दें तब भी इकतीस होगा। यानी आप ये मान लो कुल मिला के फिक्स है, इस पर पाँच ही हो सकता है, बाकी कुछ नहीं हो सकता है। पाँच के अलावा कोई संख्या नहीं हो सकती है। या तो फिर चौदह होगा, मतलब दो अंक में हो जाएंगी संख्याएं, दो अंक में होना नहीं है चूंकि इस पर एक ही अंक लिखना है, तो सिर्फ और सिर्फ पाँच होगा। बाकी अगर आप पीछे चले जाओगे चार तीन दो कुछ भी, तो फिर वो गड़बड़ हो जाएगा, फिर सिस्टम नहीं बनेगा। इसलिए आप जान लो क्या होगा, पाँच होगा। अगला है आपका दस का विभाज्यता नियम, इसको कोई बताने की ज़रूरत नहीं है, इसको तो आप लोग ये एच नंबर मतलब आठवां नंबर है। दस का विभाज्यता नियम सिंपल सा है, हर वो संख्या दस से विभाजित होगी जिसमें इकाई अंक शून्य होगा। लास्ट में शून्य होगा तो दस से विभाजित होगी, अन्यथा नहीं होगी, बाकी कोई कंडीशन नहीं है। ये बहुत ही सिंपल सा भोला भाला नंबर है।
बस इसकी एक ही टर्म एंड कंडीशन है कि लास्ट में शून्य होना चाहिए, तब वो संख्या दस से विभाजित होगी, अन्यथा नहीं होगी। अगर इसमें भी कोई डाउट है तो आप निसंकोच कमेंट करके बताइए। मैं बहुत सारे छात्रों के कमेंट देख पा रहा हूँ, देखिए रिप्लाई आपको लिख करके मिल रहा है ना, सर आपको रिप्लाई कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए आपको पीले कलर में नीचे रिप्लाई मिल रहा होगा pvrstudy टीम की तरफ से। कोई भी सवाल है आप पूछो, वहाँ पे तुरंत जवाब मिलेगा। अगर मैं नाम लेता हूँ टाइम बहुत ज़्यादा जाता है यार। इसमें क्या है भैया, ये थोड़ा सा आपके लिए टफ पड़ सकता है, इसमें थोड़ा दिमाग लगा के समझना होगा। ग्यारह का विभाज्यता नियम क्या कहता है कि यदि कोई संख्या ग्यारह से विभाजित है तो उस संख्या में संख्या के दाईं ओर से बाईं ओर चलने पर विषम स्थानों के अंकों का योग सम स्थानों के अंकों के योग का जो अंतर होगा वो ग्यारह का गुणज हो। गुणज का मतलब जैसे ग्यारह हो, इक्कीस हो या बाईस हो, तैंतीस हो, सॉरी ग्यारह ग्यारह हो, बाईस हो, तैंतीस हो, चौवालीस हो, मतलब ग्यारह के पहाड़ा वाला नंबर आना चाहिए, या फिर शून्य हो तभी विभाजित होगी, अन्यथा नहीं होगी। बिना एग्जाम्पल के आपके कुछ पल्ले नहीं पड़ेगा, देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लिख लीजिए। मैं इसको एक एग्जाम्पल के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। अगर आपको कहीं आसान भाषा में मिल जाए तो हमें ज़रूर बताइएगा। वैसे इसका कोई और तोड़ है नहीं, यही एक नियम है ग्यारह से विभाज्यता नियम का, ठीक है। तो इसे आप लोग लिख लीजिए। अब हम इसके एग्जाम्पल पे चलते हैं और आपको इसका एग्जाम्पल दिखाते हैं। जैसे इसके एग्जाम्पल पे आगे बढ़े हम लोग, ध्यान देना आप, आप लोग लिखिए उदाहरण, ग्यारह के विभाज्यता नियम का उदाहरण लिखिए। जैसे मैंने एक नंबर ले लिया नब्बे इक्यानवे तिरासी, ठीक है। अब ध्यान दो आप लोग, नंबर क्या है भैया, नब्बे इक्यानवे तिरासी। संख्या क्या है, नब्बे इक्यानवे एंड एटी थ्री। अब संख्या के बाईं तरफ से, बाईं तरफ नहीं दाईं तरफ से, इसका दाईं तरफ ये है, ये बाईं तरफ है, इधर से इधर को चलने पर, यानी दाईं से बाईं ओर चलने पर सम और विषम, भाई पहले इसकी काउंटिंग कर लो यार। देखो एक दो तीन, ये चार पाँच छः, इसमें कुल छः अंक हैं। तो सम स्थान कौन सा है, ये दो, सम स्थान पे आठ है, फिर सम स्थान पे नौ है, फिर सम स्थान पे छः है। हाँ, विषम वाला ले लें तो एक तीन पाँच है, एक पे तीन है, तीन पे क्या है बच्चा, एक है, पाँच पे जीरो है। तो यही सब हमें जोड़ना है। अब हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, आ, सम स्थानों के अंकों का योग ना, पहले विषम का पूछा था, हाँ चलो चाहे सम का लिख लो चाहे विषम का लिख लो, कुल मिला करके आपको क्या करना है, दोनों को घटा देना है बस। देखिए आपके ये पेज नंबर में दिया गया है ग्यारह पे, दस ग्यारह नंबर पे दिया गया, अगर आपके पास बुक है तो आप देख लो, ठीक है। चलो, सम स्थानों के अंकों का योग, अंकों का योग। देखो जो भी आएगा माइनस वाइनस में आ जाएगा तब भी तो ग्यारह से कटेगा ना भाई, कुछ भी आ जाए, चाहे आप सम वाले को विषम से घटा दो, विषम वाले को सम से घटा दो, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। आप चाहो तो पहले विषम का लिख लो या सम का लिख लो, इससे कोई मतलब नहीं। आप लोगों के मन में अगर होगा कि पहले सम का लिखेंगे कि विषम का, तो इससे कोई मतलब नहीं है। देखो अब क्या है ये समस्थानों के अंकों का योग, इसमें समस्थान क्या क्या है अब देखो तो दो है, चार है और छः है, यही है ना भाई। समस्थान पे क्या है, दो की जगह पे आठ है, आप आठ लोगे, फिर नौ और फिर छः की जगह पे क्या है, नौ है, यही तो है ना कि कुछ और है। दो नौ नौ जोड़ लो, नौ नौ अठारह, अठारह दो बीस, छः छब्बीस, कितना हो गया, छब्बीस हो गया। अब अगर हम विषम स्थानों के अंकों का योग बात करें तो इसको भी देख लो, विषम स्थानों के अंकों का योग, भैया विषम स्थान पे पहला तीन है, क्यों? क्योंकि एक विषम है, इसकी जगह पे तीन है, तीन जो है ये भी विषम संख्या है, इसके जगह पे वन है तो वन, और फिर एक विषम नंबर जीरो मतलब पाँच है, पाँच की जगह पे जीरो है, तो ये तीन एक हो जाएगा चार। अब लिखोगे सम और विषम स्थानों के अंकों का, आ, ऐसे नहीं यार, कैसे लिखोगे, सम स्थानों के अंकों का योग माइनस विषम स्थानों के अंकों का योग, सम स्थानों के अंकों का योग माइनस विषम स्थानों के अंकों का योग। सुनाई तो पड़ रहा है ना आपको, सम स्थानों के अंकों का योग माइनस विषम स्थानों के अंकों का योग। तो हमें जो सम वाला मिला योग छब्बीस है, विषम वाला चार है, घटा लो तो इक्कीस आएगा। क्यों, सही है ये, इक्कीस आएगा, सही है। इक्कीस चार छब्बीस होगा, नहीं गलत है, इक्कीस चार पच्चीस होता है ना, तो घटाओगे तो क्या आएगा, बाईस आएगा। ये चीज़ तो आपको आना ही चाहिए, घटाना जोड़ना तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो बाईस क्या है, ग्यारह का से विभाज्य है कि नहीं है ना, ग्यारह से विभाज्य। हाँ, कुछ लोगों के मन में होगा अगर हम उल्टा करे होते तो चार माइनस बाईस होता, छब्बीस होता, तब माइनस का बाईस आता, माइनस बाईस आता तब भी तो कटता ना ये ग्यारह से, माइनस में आंसर आता है यही तो, लेकिन कटता तो पूरी तरह से। तो यानी जो बाईस है वो क्या है, ग्यारह से विभाज्य है, तो हम कह सकते हैं कि ये संख्या पूरी जो दी गई है नब्बे इक्यानबे तिरासी, ये ग्यारह से विभाजित है। इसका रूल थोड़ा लंबा है लेकिन आसान है, मतलब अगर आप समझ जाओगे तब। बाकी अगर कोई ट्रिक वगैरह अभी आगे पढ़ोगे तो हम आपको बता देंगे। क्वेश्चन में आपको इसका यूज नहीं करना पड़ेगा, नहीं तो आप लोग कंपटीशन में ये सब करोगे तब तो बड़ा लफड़ा हो जाएगा, तब तक तो टाइम बीत जाएगा, है ना। तो लिख लीजिए फिलहाल, ये आपके विभाज्यता नियम खत्म होते हैं, इतना ही दिया गया आपका जो SUPER TET और सीटेट के सिलेबस में है, इसके आगे कोई भी विभाज्यता नियम इसमें नहीं दिया गया है। अगर आप एसएससी वगैरह में भी पढ़ोगे तो तेरह चौदह तक ही होता है, वैसे मुख्य रूप से अगर बात करें तो दस तक ही आपको मतलब आना चाहिए, दस तक ही, बाकी उसके ऊपर कोई ज़रा ज़्यादा मतलब नहीं होता है।
तो आज की ये क्लास यहीं पे ख़त्म करते हैं। हाँ, अगर आपके मन में कोई सवाल है तो निसंकोच बताइए। अगर आपने कोर्स ऐप में लिया है और आप इसे सिस्टम से देख रहे हैं, मतलब पूरी तरह से, तो आप रेगुलर कम से कम दो घंटे हर दिन देखिए। और कोई प्रकार की अगर आपके मन में समस्या है, कोई प्रकार का डाउट है, तो आप इस नंबर पे हमें फ़ोन कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सअप कर सकते हैं। जो बच्चे कोर्स लिए हैं इस नंबर पे संपर्क करें, जो ऊपर नंबर दिया गया है ऐप में जो लिए हैं। जो बच्चे ऐप में कोर्स नहीं लिए हैं वो ये नंबर पूरा मिलाएंगे, ये बीच में बत्तीस की जगह तैंतीस वो लगाएंगे, इस पर संपर्क करें जो कोर्स नहीं लिए हैं, इस पर व्हाट्सअप करें या फिर फ़ोन कॉल कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो निसंकोच बताइए। अगर आपने इस वीडियो को यूट्यूब पे या फेसबुक पे डेमो के रूप में देखा तो आपसे विनम्र निवेदन होगा कि आप हर एक सेक्शन को जितना भी चल रहे हैं उनको देखिए। pvrstudy app में जाकर के आप पूरा कोर्स एक सिस्टम से देखिए। बाकी आपको यूट्यूब पे भी बहुत सारी क्लासें मिलेंगी, उसके लिए लेकिन थोड़ा वक्त लग सकता है क्योंकि फ्री क्लास के लिए थोड़ा टाइम कम होता है तो वीडियो आने में लेट हो जाता है। बाकी यूट्यूब पे भी आपको पूरा मिलेगा लेकिन टाइम ज़्यादा लग सकता है। तो फिलहाल इतना ही आज के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों में शेयर करिए और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो उसे निसंकोच कमेंट करके बताइए। तो फिर अगली क्लास आपको मिलेगी अगले दिन। जितना इसमें पढ़ाया गया इसको रिवाइज करिए। आपके पास जो भी बुक है कंपटीशन की उसमें से सवाल दिए होंगे, आप उनको हल करिए। इसके आगे हम आपको बहुत सारे सवाल भी करवाएंगे। इंतजार करिएगा अगली क्लास का। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन करके रखिए जिससे कि आपको नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। अगर आप इस क्लास को फेसबुक पे देख पा रहे हैं तो pvrstudy के फेसबुक पेज को फॉलो करें। अगर आप इसे यूट्यूब पे ही देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में देखिए हमारे सोशल अकाउंट्स की लिंक दी गई होगी। आप हमसे हर जगह जुड़े रहेंगे तो अप टू डेट रहेंगे। Thank you. जय हिंद।